आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं अडानी विलमार स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को लेकर के कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ पॉजिटिव दिखा था, उसके बाद भी ये जो क्लोजिंग रही वो रेड में रही है, उसको लेकर के काफ़ी क्वेरी आ रहा है कि सर ये रेड क्यों रहा है। कुछ लोग होते हैं जैन जी साहब जैसे जो अडानी इंटरप्राइजेज के प्राइस बोल रहे हैं कि टेन टू फिफ्टीन में मिलेगा, ऐसे लोगों को शायद कुछ पता होता नहीं है, जो भी मन में बिना लॉजिकल जो भी टारगेट या लेवल्स आते हैं वो बता देते हैं। हमने अडानी इंटरप्राइजेज में कहा, क्या आपको लगता है फोर्टी फोर टेन परसेंट के जो गिरावट रहे हैं, सॉरी जो गिरावट रहा है उसके बाद अगर फिफ्टी टू वीक हाई पे जाना चाहिए तो उसको फोर टेन परसेंट के अपट्रेंड दिखेंगे। ये मैंने अपने व्यूअर से पूछा था, बहुत सारे लोगों को लगा कि मैं ऐसा टारगेट दे रहा हूँ। तो थंबनेल और वीडियो दोनों को ध्यान से देखेंगे तो आप समझ पाएंगे। साथ में एपिसोड को आगे बढ़ाएं इससे पहले अपने प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल आपके लिए फ्री है, फ्री है को ज्वाइन करें। I hope कि वो चैनल आपके लिए वैल्यूएबल रहा है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अकाउंट खोलते हैं तो उसके जो भी ब्रोकरेज होंगे वो गरीबों को दान कर दिया जाएगा। और साथ में इस चैनल को भी सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। यहाँ देखेंगे गिरावट के पीछे के कारण, ये जो न्यूज़ रहे थे नेक्स्ट फिफ्टी में ऐड करने का ये पॉजिटिव रहा था, लेकिन उसके बाद जो डिलीवरी रहा वो भी पॉजिटिव रहा। यहाँ देखेंगे तो टेक्निकली थोड़ा वीकनेस दिख रहा है। अगर इस स्टॉक के मंथली ट्रेंड देखेंगे तो ट्वेंटी टू परसेंट का करेक्शन है। आज हमने देखा कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में न्यूज़ तो अडानी विलमार और पावर दोनों में आया, पावर अपर सर्किट पे था और विलमार दो परसेंट के माइनस पे ट्रेड हो रहा है। इसके पीछे के कारण क्या रहे कि ये जो गिरा है तो इसके रिवर्सल हमने थ्री फिफ्टी के आसपास से देखे और इसने फोर फिफ्टी तक के लेवल टच करे। जो लोअर लेवल के बायर हैं उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग करा, चूँकि जो न्यूज़ विनोद अदानी को लेकर के ट्रेंड हो रहा था उसके बाद अमूमन लोगों का पैनिक होना स्वाभाविक है। तो कुछ निगेटिव न्यूज़ के कारण ये गिरावट नहीं दिखी। आज अडानी इंटरप्राइजेज में भी आपने गिरावट दिखा, ये न्यूज़ के कारण गिरावट था। और ये जो रेड लाइन दिख रहा है वो ट्वेंटी ट्वेंटी ई एम ए है और एक्सपेक्टेशन था कि इस ई एम ए से ही गिरावट दिखेगी और वही एक्सपेक्टेड गिरावट दिखा है। मुझे लगता है ये एक अपॉर्चुनिटी है, थ्री एटी से फोर हंड्रेड के बीच में मिले तो बिल्कुल बाइंग किया जा सकता है और सेवन हंड्रेड प्लस तक के लेवल मुझे दिखेंगे। नुवामा के तरफ से यही टारगेट आते दिखा था और भी ब्रोकरेज हाउसेज और फंडों ने इसके टारगेट दिए। बिल्कुल पैनिक नहीं करेंगे, पैनिक सेलिंग नहीं करेंगे जिस प्रकार से एफ एम सी जी में ग्रो कर रहा है।